Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं technical interview question and answer for mechanical engineer. इस वीडियो में हम कुछ Selected Top Interview questions के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके आंसर्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो जो है, अगर आप एक Mechanical Engineer हैं, एक्सपीरियंस हो या फिर फ्रेशर हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। साथ में अगर आप एक मैकेनिकल फिटर हैं और अपने नॉलेज को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तब भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो और भी ऐसी बहुत सारी वीडियोस जो हैं वो चैनल पर अपलोडेड हैं, आप उसे भी देख सकते हैं मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे जा करके। इस वीडियो के एंड पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलिए बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है, what is a formula to calculate module in gear. यानी कि गियर्स में अगर आपको उसका मॉड्यूल कैलकुलेट करना है, किसी भी गियर का मॉड्यूल निकालना है, तो आप कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? तो इसका आंसर है module is equal to pitch circle diameter in M M divided by number of teeth, यानी कि M is equal to D by T. D क्या है? पिच सर्कल डायमीटर है। आप यहाँ पर डायग्राम में क्लियर देख सकते हैं पिच सर्कल डायमीटर कौन सा डायमीटर होता है। एडेंडम और डिडेंडम के बीच से जो सर्कल पास होता है गियर्स में, उसे पिच सर्कल डायमीटर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक Mechanical Engineer हैं तो आपका गियर का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होना चाहिए। Gear terminology, module, addendum, dedendum, root clearance, backlash, ये सब कैसे निकालते हैं सब आपको मालूम होना चाहिए। अगर आपको इसके बारे में जानकारी लेनी है, पूरा क्लियर करना है कॉन्सेप्ट, तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उस पर पूरा गियर के मॉड्यूल, बैकलेस, रूट क्लियरेंस सब निकालने का फॉर्मूला है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने समझाया है कि आखिर क्या होता है रूट क्लियरेंस, बैकलेस, आप वो देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक दे दूंगा, वीडियो के एंड पर भी एंड स्क्रीन लगा दूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which type of gear box is mostly used in conveyor belts? यानी कि कन्वेयर बेल्ट्स में कौन से टाइप के गियर बॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है? तो फ्रेंड्स, ज़्यादातर कन्वेयर बेल्ट्स में worm and wheel type gear box का इस्तेमाल किया जाता है। आप यहाँ पर इमेज में देख रहे हैं, ये worm and wheel type gear box कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और इन्हीं का ज़्यादातर कन्वेयर बेल्ट्स में इस्तेमाल किया जाता है।
फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके गियर रेशियो की। तो गियर रेशियो जो कन्वेयर बेल्ट्स में जो गियर बॉक्स यूज़ किए जाते हैं उनका गियर रेशियो मोस्टली 40 रेशियो 1 का होता है और कहीं-कहीं पर 30 रेशियो 1 का भी गियर बॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा और भी हायर गियर रेशियो के गियर बॉक्सेस का इस्तेमाल किया जाता है अगर आपको कन्वेयर बेल्ट को काफ़ी स्लो आरपीएम में घुमाना है, लेकिन मोस्टली 40 रेशियो 1 और 30 रेशियो 1 का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in industrial gear box which oil is used, यानी कि इंडस्ट्रीज़ में जो गियर बॉक्स यूज़ करते हैं उस गियर बॉक्सेस में ल्यूब्रिकेशन के लिए कौन से ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है गियर बॉक्स में गियर ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। मोस्टली 220, 320 और 460 ग्रेड्स के गियर ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें से 220 और 320 जो ग्रेड का ऑयल है उसका इस्तेमाल मीडियम और स्मॉल गियर बॉक्सेस में किया जाता है, जबकि हैवी यानी कि बड़े गियर बॉक्सेस में, हैवी गियर बॉक्सेस में 460 ग्रेड के गियर ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is difference between spur gear and helical gear. तो फ्रेंड्स, आपसे ये पूछा गया है कि स्पर गियर और हेलिकल गियर में क्या डिफरेंस होता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम फिजिकली देखें तो स्पर गियर में स्ट्रेट टीथ कटी होती हैं, जबकि हेलिकल गियर्स में इंक्लाइंड टीथ कटी होती हैं। यानी कि स्पर गियर के जो टीथ हैं वो एक सीधी लाइन में होते हैं, जबकि हेलिकल गियर्स के जो टीथ हैं वो एक डिग्री पर इंक्लाइंड रहते हैं। आप इमेज में क्लियरली समझ सकते हैं स्पर गियर और हेलिकल गियर के डिफरेंस को। साथ में अगर हम एप्लीकेशन की बात करें तो स्पर गियर को लो आरपीएम यानी कि कम स्पीड में इस्तेमाल किया जाता है, जबकि हेलिकल गियर्स को हाई स्पीड ट्रांसमिशन में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why big bearings were heated before fitting, यानी कि बड़े बेयरिंग को फिट करने से पहले उसे गर्म क्यों किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर ये है कि जो छोटे बेयरिंग्स है उसको अगर आपको माउंट करना है तो आपको कम फोर्स लगेगा, लेकिन जैसे जैसे बेयरिंग का साइज बढ़ता जाएगा, आप जैसे जैसे बेयरिंग को फिट करेंगे उसमें बड़े साइज के बेयरिंग को, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी और इतना फोर्स लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, जिसकी वजह से क्या किया जाता है, बड़े बियरिंग्स को हीट कर दिया जाता है, यानी कि गर्म कर दिया जाता है। गर्म करने से क्या होता है, उसका डाया थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, फैल जाता है। मेटल की प्रॉपर्टी होती है कि उसे आप अगर गर्म करेंगे तो वो फैल जाएगी और जैसे ही वो ठंडा होगा वो फिर से वापस उसी पोजीशन में आ जाएगी। तो इसलिए बेयरिंग को गर्म किया जाता है। गर्म करके उसे आसानी से शाफ्ट में फिट किया जा सकता है बड़े बेयरिंग्स को। बेयरिंग को हीट करने के लिए दो मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। ऑयल मेथड सबसे कॉमन है, जिसमें ऑयल का एक टैंक में ऑयल फिलअप कर दिया जाता है, उसमें बेयरिंग को लटका दिया जाता है डुबा करके और उसे हीट करना चालू कर दिया जाता है ऑयल को। दूसरा मेथड होता है जो आजकल यूज़ हो रहा है, जिसमें इंडक्शन कॉइल की मदद से कॉइल इंडक्शन हीटिंग किया जाता है और बेयरिंग को हीट होने के बाद में शाफ्ट में फिट कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which equipment is used for removing bearing from shaft, यानी कि शाफ्ट से बेयरिंग को निकालने के लिए, रिमूव करने के लिए कौन से इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बेयरिंग्स को रिमूव करने के लिए बेयरिंग पुलर का इस्तेमाल किया जाता है। बेयरिंग पुलर्स एक इक्विपमेंट्स होते हैं जिसकी मदद से आप बेयरिंग को शाफ्ट से आसानी से रिमूव कर सकते हैं। Bearing puller different different design के होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। मैकेनिकल टाइप भी होता है, हाइड्रोलिक टाइप भी होता है और बड़े बेयरिंग्स को निकालने के लिए आपको पुलर बना करके हाइड्रोलिक जैक से भी निकालना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई बेयरिंग्स आर यूज्ड, यानी कि बेयरिंग का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बेयरिंग का इस्तेमाल आपने देखा होगा जितने भी मशीन इक्विपमेंट्स हैं, जैसे कि गियर बॉक्स हो गया, फ़ैन हो गया, पंप्स हो गया, पुल्ली हो गए, सबके शाफ्ट्स में बेयरिंग्स को यूज़ किया जाता है। बेयरिंग्स का काम होता है फ्रिक्शन को कम करना, यानी कि घर्षण को कम करना। जब कभी भी कोई रोटेटिंग पार्ट है तो वो कहीं ना कहीं पे फिक्स होती है। जैसे कि हम किसी पुल्ली को दोनों उसके शाफ्ट में बेयरिंग्स लगाकर उसे उसके पोजीशन को फिक्स करते हैं, लेकिन वो उस पोजीशन में फिक्स तो है, लेकिन वो क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। तो रोटेट कर रही है, अगर हम बेयरिंग नहीं लगाएंगे तो क्या होगा, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन यानी घर्षण जनरेट होगा, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हीट भी जनरेट होगा और हमको बहुत ज़्यादा फोर्स यानी कि पावर लगाना पड़ेगा उस पुल्ली को घुमाने के लिए। तो इसलिए हम क्या करते हैं, वहाँ पर बेयरिंग्स का इस्तेमाल करते हैं। बेयरिंग यूज़ करने से फ्रिक्शन कम होता है, फ्रिक्शन कम होने से हीट तो कम जनरेट होता ही है, साथ में हमको फोर्स भी कम लगता है, यानी कि पावर भी कम लगता है। तो ओवरऑल हमारी जो इफिशियंसी है वो बढ़ जाती है। बेयरिंग हेल्प करता है मशीन इक्विपमेंट को स्मूथ ऑपरेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which principle hydraulic cylinder works, यानी कि जो हाइड्रोलिक सिलेंडर्स हैं वो किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो फ्रेंड्स, हाइड्रोलिक सिलेंडर्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है।
आजकल चाहे वो किसी भी टाइप की इंडस्ट्रीज़ हो, यहाँ तक कि ऑटोमोबाइल्स में भी हाइड्रोलिक सिस्टम्स का इस्तेमाल किया जाता है, हाइड्रोलिक सिलेंडर्स का, जिसे हाइड्रोलिक एक्चुएटर भी कहते हैं। तो ये काम करता है पास्कल्स लॉ के आधार पर, यानी कि इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो है पास्कल्स लॉ। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is least count of vernier caliper, यानी जो वर्नियर कैलिपर होता है उसका लीस्ट काउंट कितना होता है। ये क्वेश्चन बार बार इंटरव्यू में पूछा जाता है, चाहे आप मैकेनिकल फिटर हों या फिर आप एक मैकेनिकल इंजीनियर हों, इस क्वेश्चन का आंसर आपको मालूम होना ही चाहिए। तो वर्नियर कैलिपर का जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है zero point zero two M M, और इसे आप one by fifty M M भी कह सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि आपका जो वर्नियर है वो एक एम एम के पचासवें हिस्से तक को मेज़र कर सकता है, यानी कि एक एम एम को आप पचास छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे तो उसके एक पार्ट तक को ये मेज़र कर सकता है वर्नियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is least count of screw gauge, यानी कि जो स्क्रू गेज होता है उसका लीस्ट काउंट कितना होता है। तो स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट होता है zero point zero one M M, यानी कि एक एम एम के सौवें हिस्से तक को ये मेजर कर सकता है। इसे one by hundred M M भी कहा जाता है। तो ये तो हो गए सारे क्वेश्चन इस वीडियो के। अब आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट करके कमेंट बॉक्स में देना है। तो क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर। अगर आपके पास कोई एक गियर है जिस गियर का पीसीडी यानी कि पिच सर्कल डायमीटर है 300 mm यानी कि 300 mm, और उसमें नंबर ऑफ टीथ हैं 60 यानी कि 60 टीथ हैं, तो उस गियर का मॉड्यूल कितना होगा? आपको कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करके कमेंट बॉक्स पे बताना है। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियोस जो है चैनल पर अपलोडेड हैं। मैं कंटिन्यू वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ इसी तरह के। मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सकें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।